इवियम को लेकर क्या आया सुप्रीम फैसला आखिर विपक्ष को कैसे लग गया बड़ा जटका पीम मोदी को मिल गया भुनाने का मौका सियासिय उठा पटक है या चुनावी चाल नेताओं के बोल और इरादों में क्या है अंतर राजनीतिक डंगल में कौन किस पर है भारी हर सियासि राओ की इंसाइड स्टोरी प्रजातन्त नमस्कार प्रवसाक्षी के खास कारिक्टरम प्रजातन्तर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अंकिय सिंग्रेश में लोग सबाचुनाओं को लेकर प्रचार जबरदस्ते तरीके से जारी है आज दूसरे चलन का मदान भी हो रहा इन सब के बीच एवियम को लेकर भी चर्चार लगातार जा रही है दरसले शुक्रवार को सुप्रीम कोट ने वीवी पैट वेरिफिकेशन की मांग को लेकर सभी आजकाओं को खारिज कर दिया वैलेट पेपर की मांग को लेकर भी दर्जी आजकाओं को सुप्रीम कोट ने रहता है हादा की चुनावायोग साफ तोर पर यह कहता रहा है कि के साथ कोई भी छेड़ छाड़ नहीं किया जा सकता सुप्रीम कोट का फैसला सत्ता पक्ष के लिए जहां राहत लेकर आया है तो वहीं विपक्ष को बड़ा जटका लगा है कोट ने क्या कहा सुप्रीम कोट से डाले गए वोट का वोटर वेरिफिकेशन पेपर और ट्रेल के साथ मिलान कराने का अन्रोथ करने वाली सभी याजकाएं खारिज कर दी और कहा कि तंत्र के किसी भी पहलू पर आख मुंद कर अविश्वास करना बिनावजा संदे पैदा कर सकता है नियायमोर्ति संजीव से चुनाव कराने की प्रक्रिया पुनह अपनाने का अन्रोथ करने वाली याजका भी शामिल है पीट ने अपने फैसले में कहा लोगतंत्र का अर्थ सर्भाव और सभी संस्थाओं में भरोसा बनाए रखने का प्रयास करना है नियाले ने दो निर्देश भी जारी किया है नियायमूर्ति खन्ना ने अपने फैसले में निर्वाचन आयोग को मत्यदान के बाद एलक्ट्रोनिक वोटिंग मशीनों में चिन लोड करने वाली स्टोर यूनिट्स को 45 दिनों के लिए स्ट्रॉंग रूम में सुरक्षित करने के निर्देश दिये शिर्ष अदालत ने निर्माताओं के इंजिनियर को यह अनमतिदी की वेपरिणाम घोशित होने के बाद दूसरे और तीसरे अस्थान पर रहने वाले और मिद्वारों के अन्रोथ मशीन के माइक्रो कंट्रोलर को सत्यापित कर सकते हैं विपक्ष के तमाम नेता एवियम को लेकर सवाल उठाते से एक पक्ष नहीं थी हमने दो न्याय धीशों की पीट के फैसले पर विचार किया है और चुनावी प्रकिरिया में जनता का विश्वास बढ़ाने के लिए वीवी पैट से अधिक से अधिक उपयोग पर हमारा राजनितिक अभियान जारी रहेगा सपाप्रमुख को ठुकरा दिया और कहा है कि चुनावायोग इसका सत्यापन करें कि सारे बैलेट पेपर अगर हम बारकोट डाल दे तो उसकी मशीन से गीनती हो सकती है या नहीं बाजबा को मिल गया बड़ा मौका सुप्रीम कोट के फैसले पर प्रिधानमंति नरींद्र मोदी ने कहा कि कॉंग्रिस के इंडी गठबंधन को नर्देश की समविधान की परवा है और नहीं लोकतंत्र की परवा है ये वह लोग है जिनोंने दर्शकों तक वैलेट पेपर के बहाने गरीबों का अधिकार चीना पोलिंग बोत वैलेट पेपर पर लूट लिये जाते थे जब गरीब है कि उनके सारे सपने चूर-चूर हो गए है रधार मंत्री आज बिहार में थे वहीं बीजेपी के राश्रीय प्रवक्ता शहजाद पुनावाला ने कहा कि आज लोगतंत्र के लिए महान देने क्योंकि इसकी जीत हुई है आज बाबा साहब अंबेटकर जी समविधान एसी जटका किसे रहत एवियम को लेकर पहली बार सवाल नहीं उठाया जा रहा है 2014 से लगतार इसको लेकर सवाल विपक्षी की ओर से उठाया रहे हैं बादपा के 400 पार के दावे पर विपक्ष लगतार यह कह रहा है कि सातरोड दल एवियम के साथ छेड़चार कर सकता इसलिए उसे 400 पार का विश्वास है हलाकि बड़ा सवाल यह भी है कि यह विपक्ष उस समय सवाल क्यों नहीं उठाता जब उसके उम्मीद्वार या उसकी पार्टी जीत जाती है हाल में ही पांच राज्यों में विधान सभा के चुनाव हुए थे तिलंगाना में कॉंग्रेस को ज जब कॉंग्रेस को जबरदस्त जीत मिली थी ऐसे में विपक्ष दो तरह की राजनीती करने की कोशिश कर रहा है जो देश के लिए सही नहीं है जाहिर सी बात है कि जनता विपक्ष की इस राजनीती को देख रही होगी दूसरी और भाजपा को सुप्रीम कोड के फैसले से निसाना साधने का बड़ा मौका मिल गया है बाजबा खुलियाम बता सकती है कि विपक्ष हार का बहाना ढूंड रहा है यह लड़ाई बहुत लंबी है वीबी पैट को लेकर के डीबीम को लेकर के और बैलेट पेपर को लेकर के यह लड़ाई लंबी है मानने सुप्रीम कोड का जो भी फैसला है उसको अंतोगता सबस्विकार करेंगे लेकिन लड़ाई रुकेगी नहीं लड़ाई लगातर चलेगी और लड़ाई इसलिए जरूरी है लड़ाई लगातर चलती रहेगी और इस बार के चुनाओं में क्योंकि दो चुनाओं के चुनाओं खतम हो चुके हैं इसे चांड के पिणा में हम और आप लोग खड़े हैं मैं एक ही बात कहना चाहूंगा इंडिया गटबंदन को जिताओ समाजवादी पार्टी को जिताओ सरकार बनाओ और एबियम भी हटाओ साथियों आर जेडी कॉंग्रेस के इंडिया गटबंदन को ना देश के संविधान की परवा है और ना ही लोकतंत्र की परवा है यह वो लोग है जिनोंने दसकों तक बैलेट पेपर के बहाने लोगों का गरीबों का अधिकार छिना पोलिंग बूथ लूट लिये जाते थे बैलेट पेपर लूट लिये जाते थे बिहार के लोग साक्षी हैं कि कैसे आर जेडी कॉंग्रेस के शासन में चुनावों में मतदान पत्र बैलेट पेपर लूटे जाते थे इतना ही नहीं गरीबों को तो वोट डालने के लिए घर से बाहर भी नहीं निकलने दिया जाता था मेरे दलीद भाई बहन मेरे पिछडे भाई बहन उनको तो डंडे के चोड़ पे घर के बाहर निकलना मना कर दिया जाता था अब जब गरीबों को देश के इमानदार मतदाता को ईवी एम की ताकत मिली है तेज़त चुनाव के दिल लूट चलाते थे वोट हड़प करने के खेल खेलते थे इन लोगों से बरदास्त नहीं हो रहा था अभी भी वो परेशान है और उसलिए उनका दिन रात यही काम रहता है कैसे भी करके इवी एम हटना चाहिए यह बटन दबाने वाला खेल बंदोना चाहिए यही उनका खेल चल रहा है इन्डी गडबंदन के हर नेता ने इवी एम को लेकर जनता के मन में संदेह पैदा करने का पाप किया है लेकिन आज देश के लोगतंत्र की ताकत देखिए बावासा बांबेड करके संविधान की ताकत देखिए आज सुप्रिम कौट ने अभी एक दो घंटे पहले ही मत पेटियों को लूटने का इरादा रखने वालों को ऐसा गहरा जटका दिया है ऐसा गहरा जटका दिया है कि उनके सारे सपने चूर चूर हो गए आज उच्चन आयले ने सुप्रिम कौट ने साप साप कह दिया है कि बैलड पेपर वाला पुराना दौर वापस लोट करके नहीं आएगा अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिये बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके